दोस्तों ये जो laptop आप देख पा रहे हैं ये है पाँच साल पुराना laptop जिसके अंदर हमने कुछ दिन पहले एसएसडी अपग्रेड किया था और उसके अंदर Windows 10 install किया था। आप में से काफ़ी लोग पूछ रहे थे Windows 11 का एक नया वीडियो बनाओ, तो मैं आपको दो मेथड बताऊंगा जिसके जरिए आप Windows 10 से Windows 11 में जा सकते हैं और दोनों मेथड में आपका कोई भी डेटा का नुकसान नहीं होने वाला है। कोई सा भी मेथड आप फॉलो कर सकते हैं। मैंने जानबूझ करके आपको दो मेथड्स बताए हैं ताकि आप पूरा प्रोसेस समझो, सीखो और अपने laptop में अप्लाई करो। आपका laptop पाँच साल पुराना हो या कितना भी हो, पूरा प्रोसेस फॉलो करने के बाद आप भी Windows 11 यूज कर पाओगे। तो वीडियो को पूरा देखना, अच्छा लगेगा लाइक करना, 5000 लाइक टारगेट है, पार करा देना। तो सारे फुटेज को मैंने अपने एडिटिंग laptop में ट्रांसफर कर लिया। अब चलो सारी चीज़ों को मैं बारी बारी बताता हूँ आपको। तो डेस्कटॉप पे आप देख सकते हैं notereview करके एक फोल्डर हमने क्रिएट किया है जिसमें दो मेथड की जिक्र की गई है। मेथड टू के अंदर आपको दोनों फाइल की जरूरत पड़ती है, दोनों आईएसओ यानी कि Windows 10 and 11, and method one में आपको केवल Windows 11 की जरूरत पड़ती है। अब यहाँ पर से दोस्तों कुछ फाइल्स भी हमें डाउनलोड करना पड़ेगा जो भी मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो इसका डाउनलोड लिंक्स मैं आपको दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, रुक जाओ पहले देख लो कैसे करना होता है। तो सबसे पहले आप देख पा रहे हैं कि जो pc health checker है ना, उसको हम यहाँ पर से डाउनलोड करेंगे। इसकी मदद से आपको पता चल जाएगा कि आपके पीसी का रिक्वायरमेंट क्या है, नहीं है। अगर है अच्छी तो ठीक है, नहीं है तो हम बाईपास कर लेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर से दोस्तों हमें ज़रूरत पड़ता है एक DLL File का जो कि बाईपास करने में हेल्प करता है। तो इनका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा जो कि आप देख सकते हैं। अब नेक्स्ट यहाँ पर से दो आईएसओ की जरूरत पड़ेगी जिसके लिए डेफिनेटली आपका डेटा ज़्यादा लगेगा, जो कि आपको ध्यान में रखना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर से Windows 10 को यहाँ पर डाउनलोड करने का तरीका आपको बताएंगे और यहाँ पर से Windows 11 को हम डाउनलोड में लगा देते हैं क्योंकि इसका आईएसओ आपको डायरेक्टली माइक्रोसॉफ्ट के वेबसाइट पर मिल जाता है। तो इसके लिए दोस्तों यहाँ पर से आपको डायरेक्टली आना है। नेक्स्ट यहाँ पर से डाउनलोड का जो आपको ऑप्शन मिल रहा है ना, यहाँ पर से सबसे पहले आप सेलेक्ट कर लेना Windows 11, then download पर क्लिक करना। यहाँ पर से आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा अपना लैंग्वेज और उसके बाद यहाँ पर से आप जैसे ही कंफर्म पे क्लिक करोगे आपका एक डाउनलोड लिंक क्रिएट होकर के आ जाता है जहां पर से आप 64 बिट को डाउनलोड कर सकते हैं। तो Windows 11 को डाउनलोड होने देते हैं। मीनवाइल हम Windows 10 का जो आईएसओ है उसको क्रिएट करने का प्रोसेस आपको बताते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको आना है, क्रिएट Windows 10 इंस्टॉलेशन मीडिया का एक ऑप्शन मिलेगा, इसको आपको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद ये जो आपका फाइल रहेगा ना, इसको आपको ओपन करना है और उसके बाद इसको आप डबल क्लिक करके इंस्टॉल पे क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर से जो मेन प्रोसेस है वो स्टार्ट हो जाता है। तो ये फाइल थोड़ी देर खुलने के बाद दोस्तों यहाँ पर से आपको एक्सेप्ट करना पड़ता है एग्रीमेंट और नेक्स्ट यहाँ पर से आपको दो ऑप्शंस दिए जाते हैं, अपग्रेड this PC या फिर आपको इंस्टॉलेशन मीडिया क्रिएट करना है एक आईएसओ के फॉर्म में। तो यहाँ पर से हम ये वाला सेलेक्ट करके यहाँ पर जो भी लैंग्वेज ये सब है, अगर कुछ चेंजेस वैसे तो करना नहीं होता है बट ठीक है आप देख लो। और नेक्स्ट यहाँ पर करने के बाद आपको आईएसओ फाइल पे क्लिक करना है क्योंकि हमें एक फाइल चाहिए जो कि हम कस्टम सेव कर सकते हैं अपने पीसी के अंदर। और यहाँ पर से लोकेशन देने के बाद दोस्तों आप आराम से चाहो तो इसको डाउनलोड होने में लगा सकते हैं। ये बहुत अच्छा खासा टाइम लगाता है, मतलब दोनों फाइल हमारे डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुके हैं और दोनों को टाइम लगेगा। हमारे पास इंटरनेट फास्ट है, ज़्यादा ही है मतलब, तो ये काफ़ी जल्दी भी हो गया था। लगभग 10-15 जीबी हमने ऐसे ही उड़ाया था, बहुत सारे वीडियोज़ हमने शूट किए थे।
तो उसके लिए तो बहुत सारी चीज़ों को हमें टेस्ट करना पड़ता है पहले। वैसे टेस्टिंग करना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन जब बात आती है स्टॉक मार्केट की तो जो बिगनर्स होते हैं वो बहुत बड़ा गलती करते हैं, अपने फ्रेंड या रिलेटिव से सलाह लेकर के इन्वेस्ट कर देते हैं, जो कि बहुत रिस्की है। तो एक एक्सपर्ट की ज़रूरत पड़ती है, तो आप Motilal Oswal के प्लेटफॉर्म का यूज़ कर सकते हैं, जहां पर आपको फ्री में Demat Account ओपन करने का ऑप्शन मिलता है और एक फाइनेंशियल एडवाइजर भी मिलेगा जिसके थ्रू आप कॉन्टैक्ट में रह सकते हैं और अपने फाइनेंशियल डिसीजन को ले सकते हैं। बहुत हेल्प होता है। और इस जो प्लेटफॉर्म है दोस्तों, इसमें आपको 30 प्लस ईयर का इनका एक्सपीरियंस मिलता है, साथ ही साथ 50 लाख प्लस इनके कस्टमर्स हैं। तो अगेन बहुत ज़्यादा रिप्यूटेड आपको ये प्लेटफॉर्म मिल रहा है। और बाकी फर्स्ट ईयर का फ्री मेंटेनेंस चार्ज और फ्लैट ब्रोकरेज एट 20 पर लॉट के साथ अपना इन्वेस्टमेंट जर्नी स्टार्ट कर सकते हैं। अब करना क्या है कि अगर आप Demat Account ओपन करना चाहते हैं तो पैन कार्ड, आधार कार्ड और बैंक के प्रूफ दे करके आप फ्री में Demat Account ओपन कर सकते हैं इनके प्लेटफॉर्म का यूज करके। और अकाउंट ओपन करने के बाद आप एलिजिबल हो जाते हो welcome basket के लिए, जहां पर आपको एआई बेस्ड टूल मिलता है, आपका ब्रोकरेज रिवर्सल मिल जाएगा। इसके साथ साथ आप इनके ऐप का भी यूज कर सकते हैं, जहां पर आपको रियल टाइम नोटिफिकेशन और स्टॉक के रिकमेंडेशन भी मिल जाते हैं। इवन आप फोन कॉल करके भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो फ्री Demat Account ओपन करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने Motilal Oswal का लिंक दे दिया है, जिसके जरिए आपको अपना नाम, फोन नंबर और सिटी डिटेल्स डालना है, आपका ऑनलाइन अकाउंट ओपन हो जाएगा। बाकी चलो अब बैक टू वीडियो। बाकी खैर यहाँ पर से आप देख सकते हैं दोनों डाउनलोड हो चुके हैं जो कि आपके सामने हैं। डाउनलोड हो जाने के बाद दोस्तों कुछ इस तरीके से आपको दिखेगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा डाउनलोड सेक्शन के अंदर आ चुका है Windows 11 भी। तो अब चलो सारी चीज़ों को ना हम यहाँ पर से अच्छे से अरेंज कर लेते हैं, जो कि आप देख सकते हो यहाँ पर से हमने अरेंज कर लिया है इस Notereview फोल्डर के अंदर जो कि आपके सामने है। तो इसी तरीके से मैं भी आपको रिकमेंड करूंगा ताकि ना आपको लास्ट टाइम में दिक्कत नहीं आए। तो Windows 11 हमने नाम अच्छे से कर दिया, 10 अच्छे से कर दिया और दो अलग अलग मेथड हम बनाने वाले हैं। तो यहाँ पर से हमने दो अलग अलग तरीके से यहाँ पर से आपको मेथड्स दिखा दिए हैं इस तरीके से फोल्डर बना करके। अब लास्टली हमें एक और फाइल की जरूरत पड़ती है जिसकी मदद से हम एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं दोनों आईएसओ को। तो सबसे पहले हम एक 7 Zip को डाउनलोड कर लेते हैं और इस Laptop में नहीं था, जो भी मेरा डेल वाला है उसमें नहीं था, तो इसी वजह से हमें दोबारा से डाउनलोड यहाँ पर नए तरीके से करना पड़ा है। आपके केस में तो ठीक है, यहाँ पर सिंपली एक्सट्रैक्ट करने की जरूरत पड़ती है। तो इस चीज़ को हम डाउनलोड कर लेंगे, इंस्टॉल कर लेंगे। और नेक्स्ट यहाँ पर से दोस्तों या आप देख सकते हो जैसे ही आप इस फोल्डर के अंदर आओगे जो हमारा है, तो आपको यहाँ पर से 7 Zip का एक ऑप्शन मिल जाएगा, जो कि मेथड वन के केस में मैं पहले आपको बताता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक्सट्रैक्ट हेयर की ऑप्शन मिलती है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। एक्सट्रैक्ट हेयर पर जैसे ही आप क्लिक करोगे ये एक्सट्रैक्ट हो जाएगा और थोड़ी देर के बाद आप क्लियरली देख पाओगे कि आपका फाइल यहाँ पर से आ गया है। अब सीन क्या है कि अगर आप इस सेटअप के अंदर जा करके डबल क्लिक करके ओपन करके देखोगे तो आपको यहाँ पर से दिख जाएगा कि भैया ये आपका पीसी में ना कोई प्रॉब्लम है, आप नहीं इंस्टॉल कर सकते डायरेक्टली, आपको यहाँ पर से दिक्कत आएगी। तो हमें इसी को बाईपास करना है और इसी की वजह से हमने एक DLL File को भी डाउनलोड करके रखा था। और सिमिलरली अगर आप PC health checker से भी देखोगे इंस्टॉल करने के बाद तो उस तरीके से आपको वहाँ पर भी सेम चीज़ देखने को मिल जाएगा। तो इसी चीज़ को हम बाईपास करने वाले हैं। तो ऐसा प्रॉब्लम अगर आपके Laptop में भी आता है तो हमें DLL File की जरूरत पड़ती है, जो कि हमने अभी जस्ट आपको डाउनलोड करवाया था।
तो हमारा जो notereview फोल्डर है उसके अंदर ये जो आप सोर्सेज देख पा रहे हैं ना, जो आप सेटअप आप कर रहे थे अभी, तो उसके अंदर एक DLL File है, उसकी वजह से ही रेस्ट्रिक्शन आ जाती है, आगे का प्रोसेस नहीं हो पाता है। तो हमें इसे कहीं ना कहीं बाईपास करना होगा। बाईपास करने के लिए जो फाइल हमने आपको दिया था उस फाइल को कॉपी करना है और इस Windows 11 के सोर्सेज के अंदर जा करके आपको यहाँ पर से पेस्ट कर देना है। पेस्ट करोगे रिप्लेस का ऑप्शन आएगा, रिप्लेस कर देना। अब रिप्लेस जैसे ही हो जाएगा आप डायरेक्टली डबल क्लिक करोगे सेटअप के अंदर जा करके आपको ये वाला ऑप्शन दिख जाएगा और सारा कुछ बाईपास हो जाएगा। यहाँ पर से आप जब नेक्स्ट नेक्स्ट करके जाओगे तो तीन ऑप्शंस आपको दिखाए जाएंगे। Keep all the files and apps करके रहेगा। इसके अलावा एक है कि नहीं भैया हमें केवल अपने फाइल्स चाहिए, ऐप्स नहीं चाहिए, और नथिंग का ऑप्शन है। तो लास्ट के दो ऑप्शंस में आपका नुकसान होने वाला है। स्टार्टिंग के जो पहले ऑप्शन है उसी को मैं रिकमेंड करूंगा, आपको मिलता है ऑप्शन, डायरेक्टली क्लिक करके आप प्रोसीड कर जाना। तो इस तरीके से करने के बाद आपका जो Windows 11 है उसका इंस्टॉलेशन प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। और स्टार्ट हो जाने के थोड़ी देर के बाद आपको रुकना पड़ता है दोस्तों, और उसके बाद आप क्लियरली देख पाओगे कि आपका यहाँ पर से जो इंस्टॉलेशन का जो पूरा प्रोसेस है वो यहाँ पर से स्टार्ट हो चुका है। बस इतना ही करना है, मेथड वन में इतना ही होता है यार, बहुत आसान तरीका है। अब लेकिन मान के चलो अगर आपको मेथड वन पसंद नहीं आया, अगर आपके पास डेटा ज़्यादा है तो मेथड टू को भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो हमारा सारा प्रोसेस फाइनली कंप्लीट हो चुका है और अगर मैं Laptop को स्टार्ट होने के बाद अगर आपको दिखाऊं तो आप क्लियरली देख सकते हैं मेरे जितने भी फाइल्स थे, जितने भी डेटास थे, सारे चीज़ जैसे थे वैसे के वैसे ही रह गए, कोई भी चीज़ का नुकसान नहीं हुआ। तो इस तरीके से अगर आप भी करोगे ना तो आपका कोई भी फाइल, कोई भी डेटा का नुकसान नहीं होता है। तो मेथड वन में इतना ही था। अब मेथड टू दिखाने के लिए मुझे वापस से इस Windows 11 को वापस से Windows 10 में ले जाना होगा। तो हम यहाँ पर से जल्दी से कर लेते हैं, मतलब हम सिंपली रोल बैक कर रहे हैं। आपको पता होगा टेन डेज के बीच में अगर आप कर लेते हैं तो आप तुरंत से कर पाओगे। तो यही वाला प्रोसेस हम फॉलो करेंगे और यहाँ पर बैक कर लेते हैं अपने Windows 10 के अंदर, ताकि मैं आपको मेथड टू दिखा पाऊँ। और ये पूरे प्रोसेस में कोई भी डेटा का नुकसान नहीं होता है, तो ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छा लगा। तो Windows 10 से 11 जाकर के वापस से 10 में आए हैं ताकि हम मेथड टू आपको दिखा पाएँ। तो इसी बात पर लाइक कर देना यार। खैर यहाँ पर चलो आप देख सकते हैं हमारा Windows 10 आ चुका है। और बाकी यहाँ पर से दोस्तों अगर मैं आपको दिखाऊं तो हम अब मेथड टू का यूज़ करने वाले हैं। अब मेथड टू के अंदर होता क्या है कि हमें दो फाइल्स की जरूरत पड़ती है, दोनों ISO की, Windows 10 की, Windows 11 की। हमें दोनों को एक्सट्रैक्ट करना पड़ता है, जो कि आप देख सकते हैं राइट क्लिक करोगे, 7 Zip अगर आपने इंस्टॉल किया है तो यहाँ पर से आप जा करके डायरेक्टली एक्सट्रैक्ट टू Windows 11 कर देना। Windows 11 का एक फोल्डर बन जाएगा और उसी के अंदर सारा Windows 11 का एक्सट्रैक्टेड फाइल चला जाएगा। सिमिलरली दोस्तों आपको Windows 10 के साथ भी सेम चीज करना है, Windows 10 पे क्लिक करना, 7 Zip में जाना और एक्सट्रैक्ट टू Windows 10 कर देना। सारा एक्सट्रैक्ट होकर Windows 10 के फाइल जो है ना वो फोल्डर के अंदर चले जाएंगे। अब इन दोनों ISO की हमें ज़रूरत नहीं है, आप चाहो तो रख सकते हो यार, डेटा खर्च किया है, बट ठीक है मैं ज़्यादा कंफ्यूजन ना हो इस वजह से इनको डिलीट कर देता हूँ। और प्रॉपर सजाने के बाद दोस्तों कुछ ऐसा आपको दिखता है। अब अगर यहाँ पर डायरेक्टली आप चाहो तो Windows 11 के अंदर जा करके सेटअप पे भी क्लिक करोगे तो अगेन वही चीज़ प्रॉब्लम वाली चीज़ आ जाएगी जो कि आपको मैंने स्टार्ट में ही दिखाया था मेथड वन के अंदर, क्योंकि हमारा प्रोसेसर ये सब में ना थोड़ा पंगा है।
तो वो चीज़ है, इसको हम बाईपास करेंगे। अब उसको बाईपास कैसे किया जाता है उसका तरीका मैं आपको और दूसरे तरीके से भी बता देता हूँ। तो जो मेथड टू है उसमें विंडोज़ 10 के एक फाइल डिलीट होंगे और Windows 11 के एक फाइल को हम यहाँ पेस्ट करेंगे, वही सारा प्रोसेस है। बाकी यहाँ पर आपको मैं दिखा देता हूँ। तो विंडोज़ 10 के फोल्डर के अंदर आपको चले जाना है, सोर्सेज के अंदर आपको चले जाना है और यहाँ पर आप देख पाओगे लगभग मतलब पौने चार जीबी के आसपास का एक फाइल है ना, उसको हमें डिलीट करना है खोज करके। आप देख पाओगे बहुत आसान सा नाम है, आपको मतलब नाम तो आसान नहीं है बट ठीक है, इसको आप देख लेना और इसको डिलीट कर देना। नेक्स्ट हमें क्या करना है, दोबारा से Windows 11 के अंदर जाना है। सिमिलरली सोर्सेस के अंदर जाओगे और एक फाइल हमें दिखेगा जो कि बहुत बड़ा साइज़ का है, चार जीबी से ज़्यादा ही साइज़ का है, जो कि आप देख सकते हैं, और उसको हमें यहाँ पर से राइट क्लिक करके कॉपी कर लेना है। यहाँ पर से इसको डिलीट मत करना, ध्यान देने वाली बात है। और इस फाइल को जो Windows 11 से हमने कॉपी किया है उसको विंडोज़ 10 के सोर्सेज के अंदर जाके हमें पेस्ट करना है। तो आप समझ गए, मतलब विंडोज़ 10 के एक फाइल को डिलीट करना है सोर्सेज के अंदर जाके, और Windows 11 के अंदर जो सोर्सेज है उसके अंदर का एक जो मेन इंपॉर्टेंट जो सबसे बड़ा जीबी का है उसको उठा करके इसमें पेस्ट कर देना है। बस इतना ही काम है और ये बहुत ही सही तरीका है। अगर आपको लगता है नहीं भैया DLL File ये सबसे हमें खेलना नहीं है, हमें प्रॉपर सही सही चीज़ चाहिए, तो ये वाला मेथड आप कर सकते हैं। बस वही है, थोड़ा चार पाँच जीबी डेटा आपका ज़्यादा लगेगा। तो कॉपी पेस्ट वाला काम हो गया। अब चलो Windows 11 की अभी हमें ज़रूरत नहीं है, मतलब Windows 11 की जो फोल्डर है उसको आप डिलीट कर सकते हैं। अब आप बोलोगे भैया हम तो Windows 11 install करने वाले थे, बट यार एक चीज़ आपने नोटिस किया होगा, हमने कुछ कॉपी पेस्ट किया है तो वो कब काम आएगा। तो यहाँ पर हमने उसको डिलीट कर दिया है और बाकी यहाँ पर से विंडोज़ 10 के अंदर जा करके हमें सेटअप पे डायरेक्टली डबल क्लिक करना है। सेटअप पे जैसे ही क्लिक करोगे, ऑल्दो इसका विजार्ड खुल के आएगा जहाँ पर बोलेगा भैया Windows 10 install हो रहा है, बट थोड़ा सा सब्र करोगे और उसके बाद आप देख पाओगे पूरा जो प्रोसेस है वो Windows 11 का यहाँ पर निकल के आएगा थोड़ी देर के बाद। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर से पूरा प्रोसेस सेम है। सिमिलरली जैसा कि मैंने आपको मेथड वन में बताया था, यहाँ पर से भी आपको तीन ऑप्शंस दिखेंगे। आप अपना फाइल्स और जो डेटा है उसको रखना चाहते हैं, I think उसी को करना चाहिए, और बाकी दो ऑप्शंस है जो कि I think उसको आप मत सेलेक्ट करना। और नेक्स्ट पे जैसे ही आप क्लिक करोगे इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो जाता है। थोड़ा वेट करने के बाद आपका पूरा इंस्टॉलेशन सक्सेसफुल हो जाएगा और यहाँ पर से आप देख पाओगे सिमिलरली जो हमारा स्टार्ट में था मेथड वन में, मेथड टू में भी एग्जैक्टली सेम चीज़ होगा। और उसके बाद यहाँ पर जब सारा सेटअप आपने कंप्लीट कर लिया, नेक्स्ट यहाँ पर से अगर मैं आपको दिखाऊं तो हमारे जितने भी फाइल, जितने भी फोल्डर, जितने भी ऐप, जितने भी सेटिंग थे, सब कुछ एग्जैक्टली सेम है एज यूजुअल जो हमारा विंडोज़ 10 में था। फिर हमने Windows 11 में गए, फिर 10 में गए, फिर 11 में गए, यानी कि दो तीन अलग, मतलब दो अलग अलग मेथड्स मैंने आपको बताया। सब चीज़ करने के बाद थोड़ा टाइम ज़रूर मेरा लगा है, लेकिन मैंने आपको कंप्लीटली प्रोसेस बता दिया। तो इस तरीके से दोस्तों मैंने आपको दो मेथड्स बताए हैं। एक टिप दे देता हूँ, अगर आप मेथड वन यूज़ करते हैं तो आपका डेटा जो होता है ना इंटरनेट का, वो कम कंज्यूम होगा। मेथड टू में डेटा थोड़ा ज़्यादा कंज्यूम होगा, तो उस चीज़ का ध्यान रखना। बाकी आप कौन सा मेथड यूज़ करने वाले हो वो कमेंट करके हमें बताना। और हमने बहुत सारे अलग अलग वीडियोस पोस्ट किए हैं जहां पर हमने Laptop के रैम अपग्रेड किए हैं, एसएसडी अपग्रेड किया है, और भी बहुत सारे Laptop के आपको वीडियोस मिलेंगे। तो प्लीज़ चैनल को विजिट करना, देखना। हो सकता है कि आपका Laptop स्लो होगा, थोड़े मोड़े अगर आप ट्विक करोगे तो Laptop आपका फास्ट हो जाएगा। तो वीडियोस हमारे चैनल पे हैं, जा करके देख लेना। और बस और भी लिंक्स आपको चाहिए होंगे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। और फ्री Demat Account ओपन करने के लिए Motilal Oswal का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, उसका भी यूज आप जरूर कीजिएगा। और इस वीडियो में इतना ही, लाइक करके जाना यार, 5000 लाइक टारगेट है। और अगर आपको पीसी रिलेटेड कंटेंट में इंटरेस्ट है सब्सक्राइब करके ही जाना। So thanks a lot for watching.